Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में हम plain kurti की स्लीव्स का एक सुंदर सा डिज़ाइन बनाएंगे और इसको बनाने के लिए मैं फ्यूज़ पेपर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इस डिज़ाइन में फ्यूज़ पेपर की कोई रिप्लेसमेंट नहीं है, तो आपको ये डिज़ाइन फ्यूज़ पेपर की हेल्प से ही बनाना होगा। अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे डायगनली और इसमें से हमें एक उरेब पट्टी कट करनी है, यानी कि बाई स्ट्रिप। स्ट्रिप की चौड़ाई पॉइंट सिक्स इंच हमें लेनी है, तो इस तरीके से हम पॉइंट सिक्स इंच की दूरी पर निशान लगाते जाएंगे और एक स्केल से हम इन निशानों को आपस में जोड़ देंगे। पट्टी की चौड़ाई बिल्कुल बराबर होनी चाहिए हर जगह से। इस तरह से अब हम इसे कट कर देंगे। अब इसके साथ ही हमें फैब्रिक से भी एक उरेब पट्टी कट करनी है, तो पिंक कलर का मैं यहाँ पर फैब्रिक ले रही हूँ। इस तरीके से हम इसको डायगनली फोल्ड करेंगे और कट कर लेंगे। अब इसके ऊपर हम फ्यूज़ पेपर वाली पट्टी को चिपका देंगे इस तरह से और इसके ऊपर प्रेस कर देंगे। प्रेस मीडियम हीट पर होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा अगर हम इसको गर्म कर लेंगे तो फ्यूज़ पेपर जल सकता है। तो इस तरीके से हम इसको चिपका देंगे और एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर लेंगे। अब हमें ये एक्स्ट्रा कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड करना है, तो इसके लिए मैं यहाँ पर फैब्रिक ग्लू का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो सिंपल फेविकॉल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर बेसिकली हमें इसकी एजेस को बिल्कुल फिनिश करना है अंदर की तरफ मोड़ के, इस तरह से। प्रेस की हेल्प से हम इसको चिपकाते जाएंगे और क्योंकि हमने ग्लू लगाई है तो ये निकलेगा नहीं, बहुत इजीली ये चिपक जाएगा। और इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी ग्लू लगा देंगे। अच्छे से ग्लू को फैलाएंगे और इस तरीके से इसको चिपका देंगे। तो ये पट्टी हमारी यहाँ पर रेडी हो गई है, ये देखिए। इसी तरह से मैंने गोल्डन पट्टी के ऊपर भी ये फ्यूज़ पेपर चिपका लिया है और इसे भी मैं आपको फोल्ड करके दिखा देती हूँ। ग्लू मैंने यहाँ पर लगा ली है और अब इसे हम अंदर की तरफ मोड़ के प्रेस करेंगे। किसी भी फैब्रिक से आप इस तरह पट्टियाँ रेडी कर सकते हैं। ये देखिए, तो इस तरह से हमने ये गोल्डन पट्टी भी रेडी कर ली है। दोनों कलर की स्ट्रिप्स हमारी रेडी हो गई हैं। अब हम इसको सिलेंगे। इस तरीके से हम इसको बीच में से मोड़ेंगे और इसकी बिल्कुल एज पर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए, इस तरीके से मोड़ेंगे और बिल्कुल किनारी पर हमें बहुत ही सफाई से सिलाई लगानी है। इस तरह से बिल्कुल बारीक बखिए से यहाँ पर हमें सिलना है इसको। आप चाहें तो ये और ज़्यादा बारीक भी बना सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, मैंने ये फोल्ड करके रेडी कर दी है और इसी तरह से हम ये पिंक वाली पट्टी को भी तैयार कर लेंगे। बिल्कुल किनारी पर बहुत ही सफाई से हमें इसको सिलना है। ये देखिए, पिंक वाली पट्टी भी तैयार हो गई है। अब हम इन पट्टियों को कट कर लेंगे। चार चार इंच लंबे पीसेस में हमें इनको कट करना है इस तरह से। सारी की सारी लुपियाँ मैंने कट कर ली हैं यहाँ पर। अब हम एक स्ट्रिप लेंगे और उसके ऊपर पानी स्प्रे करेंगे। बिल्कुल अच्छे से इसको गीला कर लेंगे और अब हम इसे हाथों से स्ट्रेच करेंगे। इस तरीके से स्ट्रेच करना है कि सिलाई वाला भाग अंदर की तरफ आए और एक यू शेप फॉर्म हो जाए इस तरह से। तो जब आपको लगे कि यू शेप फॉर्म हो गई है और ये पट्टी अच्छे से स्ट्रेच हो गई है तो इसके ऊपर गरम प्रेस लगा लें। गरम प्रेस लगाते लगाते हम इसको खींचेंगे और बेंड करेंगे ताकि हमारी यू शेप फॉर्म होनी शुरू हो जाए यहाँ पर इस तरह से। अब जितना भी चौड़ा आपको यू शेप चाहिए उसके हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं इस तरह से।
ये देखिए हमारी यू शेप फॉर्म हो गई है यहाँ पर। इसको हम तब तक प्रेस करेंगे जब तक इसका पानी अच्छे से सूख नहीं जाता। दोनों किनारे भी इसके बराबर आने चाहिए और ये देखिए कितनी अच्छी हमारी यू शेप यहाँ पर बनकर तैयार हुई है। इसके अंदर लगाने के लिए मैंने ये गोल्डन कलर की यू शेप बनाई है। इसको मैंने थोड़ा कम चौड़ा बनाया है क्योंकि ये इसके अंदर हमें फिट करनी है। ये देखिए मैं आपको गोल्डन यू भी बना के दिखा देती हूँ। इस तरीके से मैं इसको फोल्ड कर रही हूँ। जितना भी चौड़ा आपको यू चाहिए उतना ही चौड़ा आप इसको फोल्ड कर सकते हैं। अच्छे से टैप करके इसको गरम प्रेस करेंगे हम। दोनों तरफ से घुमा घुमा के इसको बारी बारी प्रेस करना है और सभी की सभी यू शेप हमारी बिल्कुल एक जैसी ही होनी चाहिए इस तरीके से। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी यू शेप यहाँ पर बनकर तैयार हुई है। सारी की सारी स्ट्रिप्स को मैंने यू शेप में कन्वर्ट कर लिया है। अब ये बाजू का कपड़ा मैंने लिया है और इसकी जितनी भी आपको लंबाई तैयार चाहिए उससे ढाई से तीन इंच आपको एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है और इस तरीके से इसको फोल्ड करके एक क्रीज बना लेंगे या फिर चौक से भी निशान लगा सकते हैं आप यहाँ पर। अब हम इसके सेंटर से अपने लूप्स को रखना शुरू करेंगे। तो एक पिंक और एक गोल्डन लूप को हम इस तरीके से प्लेस करेंगे और सिलाई हमें लाइन के ऊपर लगानी है। ये देखिए इस तरह से हम यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। आप चाहे तो सेम डिज़ाइन तीन कलर के लूप में भी बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर पिंक और गोल्डन लिया है, आप चाहे तो एक और लूप भी इसके बीच में ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी मेहनत तो लगती है इस डिज़ाइन को बनाने में, लेकिन बनने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत और यूनिक लगता है। ये देखिए इस तरीके से मैं बिल्कुल साथ साथ इनको रखती जा रही हूँ। बीच में गोल्डन, बाहर की तरफ पिंक और सिलाई लगाते जाएंगे इसके ऊपर। और इसी तरह से हम बाजू के दूसरी तरफ भी लूप्स को स्टिच कर देंगे।
इस तरह से। ये देखिए, अच्छे से इनको स्टिच करने के बाद हम इस कपड़े को फोल्ड करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें इसको फोल्ड करना है और एक सिलाई लगानी है इसके ऊपर इस तरह से। और अब हम इसको बाहर की तरफ निकाल लेंगे। डिज़ाइन को अब हम इस तरीके से फोल्ड करके बाहर की तरफ निकाल लेंगे। अब हम इसके ऊपर प्रेस करेंगे और पिछली तरफ हम तुरपाई कर लेंगे। प्रेस मैंने इसको कर लिया है और ये देखिए, इस तरह से लगाने के बाद पिछली तरफ भी कितनी सफाई आई है। यहाँ पर अब हम तुरपाई कर लेंगे। आप चाहें तो सिलाई भी लगा सकते हैं। ये देखिए, अब मैं इस बाजू के ऊपर लेस लगाऊंगी। वही लेस मैं लगा रही हूँ जो मैंने इसके Kameez पर भी लगाई थी। अगर आपने इसके Kameez के डिज़ाइन का वीडियो नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। लेस लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसको बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं क्योंकि बिना लेस के भी ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है पहना हुआ। लेस लगाने से इसमें थोड़ा हैवी लुक आ जाता है। पार्टीज़ के लिए अगर आप बना रहे हैं तो इस तरह से लेस लगा सकते हैं। ये देखिए, लेस मैंने यहाँ पर लगा दी है और स्लीव का डिज़ाइन तो बनकर तैयार हो गया है। अब इसे फोल्ड करके हम फिटिंग वाली सिलाई लगाएंगे। सबसे पहले नॉर्मली जैसे आप फिटिंग वाली सिलाई लगाते हैं वैसे ही निशान लगा लीजिए और उसके बाद इसको आगे से थोड़ी बेल की शेप दे दीजिए क्योंकि ये थोड़ी सी लूज़ बेल स्लीव मैं बना रही हूँ। इस तरीके से यहाँ से हम इसको सिल देंगे और पलट देंगे। तो गाइज़ ये देखिए, स्लीव्स का ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुका है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है। आप चाहें तो ये सेम पैटर्न घेरे पर भी रिपीट कर सकते हैं। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे प्लीज़ दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.